दुनिया में चॉकलेट की मांग लगातार बढ़ रही है। 2018 में ही विश्व भर में करीब 77 लाख टन चॉकलेट खाई गई। तो ऐसे में तो घाना के कोकोआ उगाने वालों का जीवन स्तर काफी बढ़िया होना चाहिए, लेकिन ऐसा है नहीं। इनका रोज का मेहनताना दो चॉकलेट बार की कीमत से भी कम है। महँगी चॉकलेट कुछ लोगों के लिए लग्जरी आइटम बन जाती है और जो किसान इसे उगाते हैं ये उन्हीं के नसीब में नहीं आती।
Uh, the reason why I prefer food because when you eat it, you work about eight, eight to one.
मैं तो खाना खाने को ही तरजीह देता हूँ क्योंकि जब आप खाते हैं तो आठ से एक तक काम कर सकते हैं, आप ज़्यादा मजबूत होते हैं। लेकिन चॉकलेट से तो केवल ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो घंटे ही काम चल पाएगा।
Yes, sir, you are strong. But for chocolate, it's a one hour, two hours food.
चिंता की एक और वजह यह है कि घाना में कोकोआ की खेती 30 फीसदी घट चुकी है, क्योंकि वहां के पेड़ पुराने और बीमार पड़ चुके हैं।
Sɛnea ɔmo boaeɛ no a yɛatumi start ahyɛ aseɛ kakra.
इसमें ऐसी फलियां हैं जो वायरस के कारण कभी पूरी तरह नहीं पक पाती। ये उपज के लिए अच्छी नहीं है, इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये बर्बाद है।
Koko no woahunu aba no bi. Yadeɛ no na ama no aba saa.
अब एक पर्यावरण प्रोग्राम के तहत ऐसे किसानों की मदद की जा रही है। किसानों को मुफ्त ट्रेनिंग के साथ-साथ कॉफी के बेहतर किस्म के अंकुर भी बांटे जा रहे हैं। उम्मीद है कि इस तरह उनके कारोबार और जंगलों को बचाया जा सकेगा।